हेलो दोस्तों नमस्कार आपका हमारे यूटीब चैनल संधिया ग्यान में श्वागत है हम आपके लिए लेकर आ गये हैं जीके का पाल्ट 10 जो के आने वाले एक्जाम के लिए इंपॉर्टनेट है ठीके बच्चो तो लाइक से स्क्राइब एंड शेयर कर दीजिए ठीके बच पती सबसे बड़ा ग्रह ठीक है आगे चलते हैं बिंध्या चल और सत्पुरा पहारियों के बीच से होकर बहने वाली नदी है नर्मदान सिंधु नदी कोसी या फिको दावरी तो इसका सही अंसर होगा आपका नर्मदा नदी ठीक है आगे चलते हैं विबेकानंद रॉक मे लाडू मिश्ती ठीक है कितने वर्सों के पस्च्यात राष्टी जन गरणा होती है दस पांच तीन पचीस तो इसका सही अंसर होगा दस वर्स बाद होती है ठीक है आगे चलते हैं हिंदी किस लिपी में लिखी जाती है पर्सियन रोमन देवनागरी या फिपाली तो इसका स सेना दिवस किस दिन मनाया जाता है 7 अगस्त 16 सितंबर 4 दिशंबर 8 फरवरी तो इसका सही अंसर होगा 4 दिशंबर ठीक है बच्चों आगे चलते हैं सशस्त्र सेना जहंडा दिवस किस दिन मनाया जाता है 7 सितंबर 7 दिशंबर 7 फरवरी 7 अप्रेल तो इसका सही अंसर होग आपका साथ दिसंबर होगा ठीक है बच्चो आगे चलते हैं राश्टी पच्छी दिवस कम मनाएज जाता है बाराइक्टूबर, बाराइन नूमबर, ऑढृत हरा दिसंबर या इन में से कोई नहीं सचिए और बताईए बाराइन नूमबर को मनाया जाता है ठीक है बच्चो 9972 में या 1970 में इसका जो सही अंसर हो जाएगा वो सी हो जाएगा 9972 में होई थे ठीक है बच्चो डबलू एल एल का अर्थ है बताए इसका फुल फार्म क्या है मतलब तो विदाउड लिवर इन या वायरलेस इन लोकल लूप या वायरलेस इन लूप लाइन या वे दिन चलिए अब आगे चलते हैं मनुष के सरीर का समानत अपक्रम होता है यानि शभी मनुष का जो समानत अपक्रम होता वो क्या होता है देखिए 65 डिग्री या फिर 95 डिग्री या फिर 99 डिग्री तो इसका सही अंसर हो जाएगा C यानि के 98 डिग्री ठीक है बच्चो आगे चलते हैं उसमा का सबसे अच्छा चालक है चांदी ताबा सोना या इनमेश कोई नहीं तो इसका सही अंसर होगा A यानि के चांदी ठीक है बच्चो आगे चलते हैं किसी द्रव का उसके कोथनांक से पूर्व उसके वास्प में बदलने की प्रक्रिया को क्या करते हैं संगनन, हिमकरड या वास्पी करड तो वैसे तो इसका अंसर सही पता है इसका अंसर वास्पी करड होगा ठीक है बच्चो आगे चलते हैं कौन से प्रक्रिया, प्रकास और ध्वनी दोनों में घटित नहीं होती है ध्रूवड, अपवर्तन, विवर्तन ये भी परावर्तन तो इसका सही अंसर होगा ध्रूवड ठीक है बच्चो आगे चलते हैं ध्वानी नहीं गुजरती है, वायू से, निर्वास से, इस्टेल से या जल से, सभी को मालूम है निर्वास से जल नहीं गुजरती है कमरे में किस प्रकार का लेंस उपयोगी में लाया जाता है उत्तल, वर्तुलाकार, समान मोटाई क्या या उत्तल तो इसका सही अंसर होगा आपका यानि कि उत्तल का ठीक है आगे चलते हैं पानी से भरे तलाब की घराई किस कारण कम दिखाई देती है अपवर्तन के कारण सभी कमालू होगा ठीक है आगे चलते हैं प्रकास की गति किस के बीच से जाते हुए नियुन्तम होती है वायू, जल, कांच, निर्वाद, तो सही अंसर होगा कांच ठीक है आगे चलते हैं तरल, ताल, वास्त्विक गहराई से कम गहरा दिखाई देता है इसका क्या करण है प्रक्योडन, वियति करण, अपवर्तन या पिप्रकास तो इसका सही अंसर हो जाएगा आपका सी यानि के अपवर्तन ठीक है आगे चलते हैं अति चालक का लच्छड है उच्छ परागमताम अनंत परागमत्या या फिशुन परागमताम या फिन्यमन परागमताम तो इसका सही अंसर हो जाएगा यानि के उच्छ परागमताम ठीक है वच्छो यह हैं मारा last question है तब तक के लिए जाहिए जाहिए भार